गाइस इनहेरिटेंस करने में हमको काफ़ी मज़ा आया JavaScript में। अब हम लोग देखेंगे किस तरह से गेट, सेट और उसी के साथ साथ instanceOf Operator का इस्तेमाल किया जा सकता है JavaScript में अपने ऑब्जेक्ट्स को और अपनी क्लासेस को बहुत बढ़िया तरह से मैनेज करने के लिए। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में ये सब चीज़ें समझते हैं। Let's get started. So guys अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं गेटर और सेटर का सिंटैक्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से सारी चीज़ें बंद करता हूँ और यहाँ पर चैप्टर 11 को खोल लेता हूँ। तो देखो यार, गेटर एंड सेटर हमें क्यों दिए गए JavaScript के द्वारा, ताकि हम लोग इजीली वैल्यूज़ को गेट और सेट कर सकें, ठीक है। एक बहुत ही सिंपल सी क्लास बनाऊंगा, कॉन्सेप्ट को सिंपल बनाने के लिए मैं कहूँगा यार क्लास एनिमल, ठीक है, और मैं यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर बनाऊंगा और कुछ भी नहीं, बस यहाँ पर this dot name is equal to name लिखूंगा और यहाँ पर मैं नेम लिख देता हूँ और उसी के साथ साथ यहाँ पर फ्लाई कर देता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ अलर्ट मैं उड़ रहा हूँ, ठीक है। That was not supposed to be funny by the way, मेरे पास इससे बेटर जोक्स हैं हंसाने के लिए, लेकिन मैं अभी सीरियसली पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। A is equal to animal, एक हमने ऑब्जेक्ट बनाया। अब मान लो कि मैं नेम को सेट करना चाहता हूँ और गेट करना चाहता हूँ, ठीक है। सबसे पहले इसका डेमो आप लोग को दिखा देता हूँ। मैं ऐसे करूँगा तो यहाँ पर कुछ नहीं होगा क्योंकि मैंने ए डॉट फ्लाई को कॉल नहीं किया। The moment I call a dot fly और इसको मैं रिलोड करूँगा तब आप लोग देखो यहाँ पर अलर्ट एक आ जाएगा। ये क्या हो रहा है? अरे कोई नगर पालिका को बुलाओ, एरर क्यों आ गया? अच्छा मैंने बिना न्यू के ही इन्वोक कर दिया इसको। हाँ, न्यू एनिमल मैंने लिखा और फिर उसके बाद ए डॉट फ्लाई और मैं उड़ रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो नो सरप्राइजेज आप लोगों को तो मुझे पता था, ठीक है, हाँ मुझे पता है, आपको पता था। आप देखो जो आपको नहीं पता था वो बताता हूँ। अगर हम इस तरह से गेट नेम करेंगे, ठीक है, और आप सिंटेक्स देखना, मैं बिल्कुल छाप रहा हूँ, ठीक है, छाप रहा हूँ, yes you heard that right, छाप रहा हूँ मैं, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखूँगा गेट और यहाँ पर मैं लिखूँगा नेम, ठीक है। एक नेम नाम का मैंने मेथड बना दिया, ठीक है, बिल्कुल इस तरह से। अब यहाँ पर मैंने कंस्ट्रक्टर ऑलरेडी बना रखा है और मैंने यहाँ पर गेट नेम नाम का एक फंक्शन बनाया और मैंने लिखा return this dot underscore name. अब आपको समझाता हूँ यहाँ पर क्या किया गया और क्यों किया गया। अंडरस्कोर नेम क्यों लगाया गया, सबसे पहले आप लोग सोच रहे हो अंडरस्कोर नेम इसलिए लगाया गया क्योंकि मैं डायरेक्टली नेम यहाँ पर नहीं लगा सकता, ठीक है, क्योंकि जो नेम है उसका मैंने ऑलरेडी गेटर बना दिया, तो यहाँ भी मुझे अंडरस्कोर नेम करना पड़ेगा। जितने भी रेफरेंसेस नेम किया उसे अंडरस्कोर नेम करना पड़ेगा। ये करने के बाद मैं यहाँ पर ए डॉट नेम को कंसोल लॉग कर सकता हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका क्या रिजल्ट होने वाला है। इसको ऐसे मैं रिलोड करूँगा, आप देखो मैं उड़ रहा हूँ और अनडिफाइंड आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर कोई नाम पास नहीं किया है। मान लो मैं लिखता हूँ ब्रूनो, और इसके बाद मैं अगर रीलोड करूँगा इसको तो आप देखो यहाँ पर ब्रूनो आ गया, ठीक है। तो गेटर क्या कर रहा है, आप डायरेक्टली ए डॉट नेम को जो है ऐसे बिना फंक्शन कॉल किए प्रिंट कर सकते हो। ऐसा लग रहा है कि जैसे इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी है, एक एनिमल की प्रॉपर्टी है डायरेक्टली, और आप सेटर भी बना सकते हो। और सेटर बनाने के लिए सिमिलर सिंटेक्स है, आपको सेट नेम करना है और ये फंक्शन कॉल करना है। यहाँ पर एक एराटा है, एक गलती मैंने कर दी यहाँ पर गेट नेम लिखते वक्त, गेट नेम आएगा फिर ब्रैकेट्स आएंगे दो, मैंने एक्चुअली यहाँ पर ऐसे लिख दिया, तो ये गलती आप जो है करेक्ट कर लेना नोट्स में, सिंटेक्स में थोड़ी सी गलती है। और यहाँ पर मैं सेटर को भी बिल्कुल सिमिलर वे में बनाना चाहूँगा, बस गेट की जगह मैं सेट कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर न्यू नेम आ जाएगा और हम सिंपली यहाँ पर क्या करेंगे, this dot underscore name is equal to new name कर देंगे, ठीक है। तो अब ये काम कैसे करता है, ये काम सिंपली ऐसे करता है कि first the name property is change to underscore name to avoid the name collision with the getter and setter, then the getter uses the get keyword as shown above, ठीक है। तो गेट कीवर्ड यूज़ करके हम लोग ये कर सकते हैं। मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ कि आप a dot name is equal to Jack कर सकते हो, आप कुछ इस तरह से डायरेक्टली आप लोग सेटर को यूज़ कर सकते हो। और अब देखना है यहाँ पर अलर्ट के बाद आपको यहाँ पर जैक मिलेगा। अगर, अ, इससे पहले आप लोग प्रिंट करोगे तब आपको ब्रूनो मिलेगा। तो अभी कंसोल में हमको ब्रूनो और जैक दोनों देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो नाम था वो ब्रूनो था और यहाँ पर जैक हो गया। फिर उसके बाद ए डॉट नेम डायरेक्टली मैंने ऐसे यूज़ कर लिया, तो ये सिंटेक्स है। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि इसको मैं दिस डॉट नेम कर सकता हूँ, मैं इसको सेव करूँगा और इसको रीलोड करूँगा, ये मैं कर सकता हूँ, कुछ नहीं होगा कंस्ट्रक्टर के अंदर। बट अगर मैं यहाँ पर रिटर्न दिस डॉट नेम कर दूंगा गेटर में, तब यहाँ पर आप लोग जो है नहीं कर सकते ऐसे। यहाँ पर देखो एरर आ गया आपका, तो it's safer to use underscore name, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हमने गेटर और सेटर के बारे में तो देख लिया, अब हम लोग instanceOf Operator के बारे में देखेंगे। अब instanceOf Operator क्या करता है, अलाउ करता है आपको चेक करने के लिए कि क्या आपका जो, अ, ऑब्जेक्ट है वो एक क्लास का, किसी भी क्लास से बना हुआ है कि नहीं। जैसे कि इस केस में अगर मैं यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग करूँ, मैं कहूँगा ए इंस्टेंस ऑफ और एनिमल कर दूँ, तो मुझे क्या प्रिंट होकर मिलेगा। मैं एक काम करूँगा, ये जो अलर्ट है इसको कंसोल डॉट लॉग कर दूंगा, क्योंकि अलर्ट ब्लॉकिंग होता है, कभी-कभी थोड़ा अनोइंग हो जाता है और कभी-कभी काफ़ी यूज़फुल भी होता है, क्योंकि कभी-कभी आपको कोड ब्लॉक करके देखना पड़ता है कि कहाँ तक चल रहा है कहाँ तक नहीं चल रहा है। देखो ये ट्रू हो गया। अगर मैं यहाँ पर इंस्टेंस ऑफ मान लो मैं एक वेरिएबल बनाऊँ let c is equal to मान लो 56, और मैं कहूँ क्या सी है इंस्टेंस ऑफ एनिमल, नहीं यार सी तो नहीं है इंस्टेंस ऑफ एनिमल, ठीक है। तो ये तो डेफिनेटली आपको फॉल्स देगा, ठीक है। तो इस तरह से आप instanceOf Operator का यूज़ करके जो है, अ, चेक कर सकते हो कि कोई भी एक ऑब्जेक्ट किसी एक क्लास से बनाएगी नहीं। The instanceOf Operator allows to check whether an object belongs to a certain class. The syntax is this, it returns true if object belongs to the class or any other class inheriting from it, ठीक है। तो ये अगर आपकी क्लास इनहेरिट भी हो रही है ना उससे, देखो अब यहाँ ये लाइन समझना थोड़ी गहरी है line, it returns true if object belongs to the class, यानी कि अगर ए एनिमल को बिलोंग करता है तब ट्रू करेगी, और any other class inheriting from it, ठीक है। अगर मान लो मैं यहाँ पर, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है देखना इस चीज़ को, अगर मैं यहाँ पर एनिमल की जगह एक क्लास बना दूँ, मान लो रैबिट, और मैं एक्सटेंड्स एनिमल कर दूँ, और मैं सिंपली इसमें ईट कैरेट नाम का एक मेथड बना दूँ, console dot log eating carrot, ठीक है। तो ये मैंने अगर किया और मैं अगर यहाँ पर एनिमल को रिप्लेस कर दूँ रैबिट से, और सब कुछ चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कर सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं प्रिंट करूँगा कि क्या ए InstanceOf एनिमल है तब मुझे ट्रू मिलेगा, क्या ए InstanceOf रैबिट है तब भी मुझे ट्रू मिलेगा। दिखाऊँ आपको, ये देख लो, ट्रू ट्रू फॉल्स आएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये बात थोड़ी सी गहरी थी एंड आई होप कि अब आपको समझ में आ गई। तो आपके लिए इतनी गहरी नहीं रही जितनी गहरी शायद दूसरों के लिए होती है, ठीक है। तो हमने चैप्टर नंबर 11 को भी ख़त्म किया, आपको classes and objects and inheritance भी आता है। अब कुछ कुछ प्रॉपर्टीज़ ना मिसलेनियस होती हैं, किसी भी लैंग्वेज में आप लोग चले जाओ, आप कुछ भी कर लो, कुछ चीज़ें मिसलेनियस होती हैं। जैसे कि आप ये नहीं कह सकते मुझसे कि यार इस JavaScript कोर्स में आपने मुझे ई कॉमर्स वेब ऐप बनाकर नहीं दिखाई, दैट इज़ अ प्रोजेक्ट, ठीक है, that is not a basic concept. अब कोई और कॉन्सेप्ट होगा तो वो इसी से मिलकर बना होगा। ये जो सो जो सारी की सारी चीज़ें मैंने बताई हैं वो, वो बेयर बेसिक्स हैं, और बेयर बेसिक्स ही नहीं कहेंगे, एडवांस टॉपिक्स भी बताए हुए हैं। जैसे ये एक एडवांस टॉपिक है कि यार अगर आप यहाँ पे इनहेरिट कर लो तब भी आपको InstanceOf ट्रू देता है, ठीक है। तो इस तरह के टॉपिक्स भी मैंने आपको बताए हुए हैं। तो उसके बावजूद भी मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ रह गई है इस कोर्स में तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताओ जो कि आप देखना चाहते हो। मैंने पिछली बार ये क्वेश्चन पूछा था, मुझे इस तरह के आंसर्स मिले थे कि यार ई कॉमर्स ऐप नहीं है इस कोर्स में। किसी ने कहा था क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स नहीं है, जबकि क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स तो अभी रिमेनिंग है। अभी डीस्ट्रक्चरिंग का कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको स्प्रेड ऑपरेटर वाला सिंटेक्स है वो बताऊंगा, नोड जेएस मैं आप लोगों को बताऊंगा, फिर उसके बाद मैं आप लोगों को प्रोजेक्ट भी करवाऊंगा। तो कई चीज़ें तो अभी आने वाली हैं, बट मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि वो कौन सा टॉपिक है जो आप लोग देखना चाहते हो जो आपके हिसाब से रह गया। मेरे हिसाब से सारा कंप्लीट है अभी, और जो रह गए हैं थोड़े बहुत टॉपिक्स वो भी आने वाले हैं। आई होप कि ये कोर्स आप लोग एंजॉय कर रहे हो। इस कोर्स को रेटिंग ज़रूर देना फर्स्ट वीडियो में जाकर। मैं चाहता हूँ आप फर्स्ट वीडियो में जाओ भी क्या अभी, क्योंकि जिसने इतने वीडियोस देख लिए ना वो रेटिंग दे पाएगा और वो बता पाएगा ये कोर्स कैसा है। मैं चाहता हूँ आप लोग फर्स्ट वीडियो में जाओ, एक कमेंट मारो my review of this course और लिखो यार कि ये कोर्स कैसा है, क्या क्या आपको सीखने को मिला, क्या हैंड रिटन नोट्स अच्छे हैं। उससे क्या होगा ना, कोई भी नया इंसान आ रहा है तो वो डिसाइड कर लेगा वहीं के वहीं कि उसको वॉच करना है कोर्स की नहीं, ठीक है। और इसमें सबका फ़ायदा है। आई होप कि आप लोग ऐसा करोगे। Playlist ज़रूर एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.